Hi welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर 24। तो यहाँ बोल रहा है क्या, a rectangular sheet of paper 30 centimetre by 18 centimetre can be transformed into the curved surface of a right circular cylinder in two ways, either by rolling the paper along its length along its length or by rolling it along its breadth. Find the ratio of the volumes of the two cylinders thus generated, thus formed. Okay, करा है कि 30 सेंटीमीटर और 18 सेंटीमीटर डायमेंशन का, मतलब लेंथ और ब्रेथ का एक rectangular sheet of paper है। मतलब कि हमने यहाँ पर एक ले लिया है और यहाँ पर 30 सेंटीमीटर क्या है, ये लेंथ है इसका, और 18 सेंटीमीटर का ब्रेथ है। ठीक है, तो इसको पहले हम रोल कर रहे हैं, पहली बार फर्स्ट टाइम इसको रोल कर रहे हैं लेंथ के अलोंग। ठीक है, तो लेंथ के अलोंग रोल करने का मतलब क्या, इस वाले वर्टेक्स को इससे मिला देंगे और इस वाले वर्टेक्स को इससे मिला देंगे, तो एक जो है ये कर्व्ड सरफेस बन जाएगा। और इसी को बोल रहा है कि ऐसे मतलब रोलिंग करके बना रहे हैं इसको। तो रोलिंग करने का मतलब क्या है, हम जो है ऐसे रोलिंग कर रहे हैं, ऐसे करके ऐसे रोलिंग कर रहे हैं इस तरीके से। जब रोलिंग करेंगे तो ऐसा बन जाएगा सिलेंडर। तो ऐसा जब बन जाएगा तो इसका जो ये वाला जो बेस का जो लेंथ होगा, ये पूरा कंप्लीट, ये इतना, ये जो लेंथ होगा वह उतना ही होगा जितना इस पेपर का लेंथ है। और इसका लेंथ कितना है, 30 सेंटीमीटर लेंथ है। तो हमें मिल गया इसका सर्कमफ्रेंस, मतलब इसका इस सिलेंडर का बेस का सर्कमफ्रेंस जो है 30 सेंटीमीटर है। और जो हाइट है वो हाइट तो उतना ही रहेगा जितना इस पेपर का ये ब्रेथ है। तो ब्रेथ है 18 सेंटीमीटर, तो हाइट भी रहेगा इसका 18 सेंटीमीटर। ठीक है, ये वाली। ओके, इतना समझ गए यहाँ पर। अब इसको यदि हम रोल करते हैं पेपर को, आ, ऐसे नहीं, ऐसे नहीं बल्कि ऐसे, ठीक है, ऐसे कर रहे हैं, मतलब कि ब्रेथ के अलोंग कर रहे हैं। ब्रेथ क्या है, ये है आपका 18 सेंटीमीटर, इसी के अलोंग हम कर रहे हैं इसको। यदि रोटेट तो कैसा शेप बनेगा, ऐसा बनेगा। तो यहाँ पर हम आपको दिखा देते हैं, जैसे कि हम इसे ऐसा, ऐसा करेंगे तो यहाँ पर ऐसे रोटेट, सॉरी ऐसे रोटेट करना पड़ेगा आपको, है कि नहीं। यदि आप इस तरीके से रोटेट करेंगे तो आपका जो है सिलेंडर ऐसा बनेगा। और इसका जो ये जो बेस का सर्कमफ्रेंस होगा, मतलब ये वाली जो लेंथ होगी वो ब्रेथ के बराबर होगी, मतलब ये जो है 18 के बराबर होगी, 18 सेंटीमीटर होगा। और इसका जो लेंथ होगा, मतलब कि हाइट होगी इस सिलेंडर की, वह उतना ही होगा जितना इसका लेंथ है पेपर का। तो पेपर का लेंथ है 30 सेंटीमीटर। तो यदि आप ये समझ गए तब आप यहाँ पर आसानी से कर सकते हैं, दोनों का वॉल्यूम निकाल सकते हैं। तो फर्स्ट केस में क्या करना पड़ेगा, सोल्यूशन कह रहा है ना कि रेशियो निकालना है आपको volumes of two cylinders thus formed. तो इसका वॉल्यूम निकालिए, इसका वॉल्यूम निकालिए और इसके वॉल्यूम में इसके वॉल्यूम से डिवाइड कर दीजिए, जो रेशियो आएगा वही होगा रेशियो। तो फर्स्ट केस, केस वन करते हैं यहाँ पर, केस फर्स्ट यहाँ लिख सकते हैं यहाँ पर कि रोलिंग, रोलिंग अलोंग, लेंथ। तो हम लेंथ के अलोंग यदि रोल करते हैं तो क्या होगा, ध्यान दीजिएगा, रोलिंग अलोंग लेंथ होगा तो टू पाई आर, जो पेरीमीटर होगा सिलेंडर का, मतलब circumference of base, circumference of the base वो इक्वल होगा थर्टी सेंटीमीटर, मतलब length of the paper, length of the paper, paper का जितना लेंथ है उसके बराबर होगा। तो यहाँ पर हम आर निकाल लेंगे यहाँ से, मतलब सर्कमफ्रेंस ऑफ द बेस कितना है two pi R equal to कितना हो जाएगा ये थर्टी, ये हो जाएगा थर्टी। ओके, तो अब यहाँ पर हम निकालेंगे रेडियस, तो यहाँ से रेडियस आ जाएगा आपका थर्टी अपान टू पाई को ट्रांसफर कर दीजिए तो मिलेगा आपको टू पाई, टू वन जा टू और ये टू थर्टी कट जाएगा, मतलब फिफ्टीन आ जाएगा, मतलब आ जाएगा ये रेडियस आपका फिफ्टीन अपान पाई, ठीक है। और हाइट हमारी क्या है, हाइट आपका एटीन सेंटीमीटर होगा, ठीक है। और यहाँ कामा देकर लिख सकते हैं हाइट will be 18 centimetre, मतलब ब्रेथ, ब्रेथ जितना होगा इस rectangular sheet of paper का उतना ही हाइट होगा, ठीक है, पहले वाले केस में। तो यहाँ पर हम निकालेंगे वॉल्यूम, तो यहाँ पर निकालेंगे so V one means volume of first case, volume in first case, ठीक है, वी वन निकाल रहे हैं यहाँ पर, तो ये निकलेगा आपका, अ, pi R one square H one, ठीक है। तो यहाँ पर एच वन है एटीन और आर वन है आपका फिफ्टीन अपन पाई, तो यहाँ हो जाएगा पाई की वैल्यू पाई ही रखने दीजिए और आर वन की वैल्यू हो गई fifteen upon fifteen upon pi का whole square into H one मतलब एटीन। इसको सॉल्व मत करिएगा, बस ऐसे ही रहने दीजिए इसको, इतना यूनिट्स, इतना स्क्वायर यूनिट्स आप लिख सकते हैं, सॉरी सेंटीमीटर स्क्वायर तो दिया ये यूनिट यहाँ पर, तो सेंटीमीटर स्क्वायर यहाँ पर लिख दीजिए। अब जो है केस सेकेंड में आप सॉल्व करते हैं, तो केस सेकेंड, तो केस सेकेंड में क्या है, rolling along its breadth, rolling along breadth. जब ब्रेथिंग, ब्रेथ के अलोंग जो है रोल करेंगे तो यहाँ पर जो सर्कमफ्रेंस ऑफ द बेस आएगा वो आएगा 18 सेंटीमीटर के बराबर। तो लिख देंगे यहाँ पर circumference of the base is equal to यहाँ पर क्या होगा, breadth, breadth of the paper, ओके, और ये इक्वल हो जाएगा, यहाँ पर देखिए सरकमफ्रेंस ऑफ द बेस कितना है, टू पाई आर फॉर्मूले जानते हैं हम लोग, टू पाई आर, और यहाँ से हो जाएगा ये breadth ऑफ द पेपर कितना है एटीन, यहाँ निकल जाएगा रेडियस, तो आर बराबर हो जाएगा एटीन अपान टू पाई और टू हंड्रेड टू और यहाँ पे नाइन हो जाएगा, तो मतलब आ जाएगा नाइन अपान पाई, ये हो जाएगा रेडियस। और हाइट क्या होगा एच, मतलब एच टू, यहाँ पे निकल गया ये are to मान लीजिए इसको are to, और यहाँ पे हम इसको आर वन माने तो सही रहेगा, आर वन आर वन, ठीक है, दोनों आर वन है, यहाँ आर वन है और ये भी आर वन है और ये एच टू है, ये एच वन है, ठीक है। तो हम यहाँ पर एच टू बराबर क्या ले सकते हैं थर्टी सेंटीमीटर, जितना लेंथ होगा उतना ही क्या होगा, जितना लेंथ होगा उतना ही हाइट होगा आ, इसका। तो अब यहाँ पर क्या करेंगे, हम निकालेंगे वॉल्यूम वी टू, तो वी टू इक्वल क्या हो जाएगा pi R two square into H two, मतलब हो जाएगा पाई इंटू are to की वैल्यू कितनी है nine upon pi, nine upon pi का whole square into H two मतलब थर्टी, ठीक है। तो ये हो गया आपका। अब क्या करना है, हमें निकालना है रेशियो, तो hence so ratio of volumes, ratio of these two volumes equal to होगा V one upon V two equal to क्या होगा, तो वी वन कितना है, वी वन आपका है pi in bracket fifteen upon pi का होल स्क्वायर इंटू यहाँ पे है eighteen centimetre square divided by नीचे रहेगा यहाँ पर pi into nine upon pi whole square into thirty. देखिए मैंने क्यों यहाँ पर कुछ कैंसिल आउट नहीं किया, क्योंकि यहाँ पर आराम से कैंसिल आउट हो सकता है, तो पाई से पाई कैंसिल हो जाएगा यहाँ पर, और इसको हमें थोड़ा सा एक्सपेंड करना पड़ेगा, तो ये लिखना पड़ेगा आपको fifteen multiplied by fifteen into ये एटीन तो है ही, होल अपान यहाँ पर पाई इंटू पाई हो जाएगा, मतलब पाई इंटू पाई हो जाएगा होल अपान, अब यहाँ पे करेंगे तो ये हो जाएगा nine upon pi multiplied by nine upon pi multiplied by thirty, ठीक है। अब यहाँ देखिए पाई और पाई जो है नीचे नीचे कैंसिल हो जाएंगे, और अब यहाँ पे ऊपर नीचे बचा हुआ है इसको कर लीजिए। देखिए यहाँ पर एटीन से करेंगे यहाँ पर तो सिक्स थ्री जा एटीन हो जाएगा और सिक्स फाइव जा थर्टी हो जाएगा। अब ये नाइन से कटेगा तो नाइन थ्री वन जा थ्री और थ्री थ्री जा नाइन होता है, थ्री वन जा थ्री और थ्री फाइव जा फिफ्टीन होता है, फाइव वन जा फाइव और फाइव वन जा फाइव होता है। अब नाइन से कटेगा यहाँ पर तो थ्री थ्री जा नाइन और थ्री फाइव जा फिफ्टीन होता है। अब कितना बचा, देखिए ऊपर कुछ नहीं बचा है, बस फाइव बचा है, अपान नीचे कुछ नहीं बचा है, बस थ्री बचा है। मतलब कि जो वॉल्यूम का रेशियो आ गया वो आ गया फाइव अपान थ्री, मतलब क्या आ गया five is to three. This is your answer.
Thank you so much for watching, bye.